दोस्तो आज की इस वीडियो में आप सुभी को टाफ फाइब बेश 55 इंज 4K स्मार्ट एलीड टीवी बताऊंगा जो आपको अंडर 30,000 रुपीज में देखने को मिलेंगे जा दोस्तो जितने भी स्मार्ट टीवी बता रहा हूं इसमें आपको जो डिस्प्ले दिया गया है जो साउंड क्वाल्टी है उस इक साथ में आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है जो रहा है हम और इस टोरेज हैं सब कुछ आपको एकदम टॉप नौज देखने को मिलेंगे और इन सारे स्मार्ट टीवी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से भी जाकि इसको स्वा कुस्तिय हैं जो आज के इस लिष्ट में आते हैं तो बात करते हैं तो आज की आपको तरफ से देखने को मिलता है और इसमें भी आपको जो सारे की ऐतै गए हैं चाहे डिस्प्ले की बात करें चाहे प्रोसेसर की बात करें, ये साउंड आउटपुट की बात करें, ये सब कुछ आपको बढ़िया देखने की मिलता है और ये है BU 4K Smart LED TV विसके इस स्पेसिफिकेशन की बात करें, इसमों को 55 इंच की 4K Ultra HD 60 अज रिफ्रेसेट वाली HDR10 certified display जिसमों आपको 178 degree viewing angle, 64 GB quad core processor, वेब OS operating system, माली G31 graphic processor, 1.5 GB RAM, 8 GB storage, Netflix, YouTube, Hot Store, Amazon Prime जोसे आपको multiple supporting app मिल जाते हैं उसी साथ में सब्सक्राइब को 40W का Dolby Digital Sound Output, 3 HDMI port, 2 USB port, Wi-Fi, Bluetooth जैसे connective feature के साथ में आपको Google Voice Assistant, Inbuilt Chromacast और 1 Year Key warranty के साथ में आपको 29,990 रुपीज में आता है लेकि दोस्तों जो इसमों आपको RAM और storage दिया गया है, आपको 1.5 GB का RAM और 8 GB का storage दिया गया है, जो कि थोड़ा सा कम है इस price range के हिसाब से और दोस्तों इस price range पे यह भी बहुती बढ़ी है smart TV देखने मिलता है, वीडियो की तरफ से तो बात केते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो चौते नंबर पे smart TV आता है, आपको Sansui की तरफ से देखने मिलता है और इसमें भी आपको जो सारे feature दिये गया है, सब बढ़िया देखने मिलते हैं, और यह है Sansui 4K Smart LED TV अब इसके specification की बात केत, इसमें भी आपको 55 इंच की 4K Ultra HD 60Hz इंफे सेट वाली HDR10 certified display, जिसमें आपको 178 डिग्री ब्यूइंग अंगल, Quad Core Processor, Android 10 Operating System, Multi-Core Graphic Processor, 2GB RAM, 8GB Storage, Netflix, YouTube, Hot Store, Amazon Prime और Play Store जैसे आपको Multiple Supporting में भी मिल जाते हैं उसी साथ में आपको 20W का DTS Dolby Sound Output, 3 HDMI Port, 2 USB Port, Wi-Fi Bluetooth जैसे Connected feature के साथ में गूगल वाइस असिस्टेंट, इन विल्ल क्रोमा काश्ट और वन येर की वारंटी के साथ में 30,990 रुपीज में आता हैं लेकि दोस्तों इसमें आपको 20W का ही Sound Output है जो की और भी बेहतर हो सकता था और उसी साथ में जो Storage है वो भी आपको 8GB का ही मिलता है इस price range पे अगर 16GB का रहता तो ज़्यादा बढ़िया रहता तो ज़्यादा बढ़िया रहता है और आल दोस्तों इस price range पे ये भी आपको ए ज़क 4K Smart Android LED TV अब जिसके specification की बात के इसमें भी आपको 55 इंच की 4K Ultra HD 60 HDR 10 Plus Certified Display जिसमें आपको 178 डिग्री व्यूइंग अंगर, Cortex A53 Quad-Core Processor, Android Operating System, Mali 450 MP3 Graphic Processor, 2GB RAM, 8GB Storage, Netflix, YouTube, Hot Store, Amazon Prime जैसे आपको 6000 प्लस मल्टिपल सपोर्टिंग भी मिल जाते हैं और इसी साथ मिसमें आप 40W का Sound Output, 3 HDMI Pod, 2 USB Pod, Dual Band Wi-Fi और Bluetooth जैसे Connectory Feature के साथ में आपको Google Vice Assistant, Inbuilt Coma Cast और 1 Year की warranty भी मिल जाता है प्राइस की बात कहता है आपको 29,499 रुपीज के साथ में आता है तो बात कहते है दोस्तों इस Smart TV के Pros and Cons की इसमें जो Display दिया गया है, जो Processor दिया गया है, जो Sound Output है और जो सारे Connectative Feature हैं इस सब कुछ आपको बढ़िया देखने की मिलते हैं वैसा कोई इसमें बड़ा Major Con नह और यह भी आपको फीचर वाइस बहुत ही बढ़िया है लेकिन जो इसकी प्राइस है वो भी आपको बहुत ही effective प्राइस पर आता है और यह है वेस्टिंग हाउज 4K Smart LED TV अब इसके Specification की बात कहते हैं इसमें भी आपको 55 इंज की 4K Ultra HD 60 है जरुफे सेट वाली HDR 10 Plus certified display, 178 degree viewing angle, Cortex A53 quad core processor, Android operating system, Mali 450 MP3 graphic processor, 2GB RAM 8GB storage, Netflix, YouTube, Hot Store, Amazon Prime जैसे आपको 6000 प्लस multiple supporting app भी मिल जाते हैं उसके साथ में इसमें को 40W का sound output, 3 HDMI port, 2 USB port, dual band Wi-Fi और Bluetooth जैसे connectory feature के साथ में आपको Google Voice Assistant और in-build chroma cast के साथ में आपको 1 year की warranty भी मिल जाती है प्राइस की बात के अथा आपको 28,499 रूपीज के साथ में आता है तो बात करते हैं दोस्तो इस smart TV के pros and cons की इसमें भी जितने भी feature दिये गए हैं दोस्तो सब आपको एकदम top notch देखने की मिलते हैं चाहे display हो, चाहे processor हो, चाहे sound output हो और सबसे बड़ी बात दोस्तो सबसे comprises पे यही आपको 55 इंच डिस्पले के साथ में 4K smart LED TV देखने की मिल रहा है और इसमें जितने भी feature दिये गए हैं सब आपको एकदम top notch देखने की मिलेंगों रहे Acer 4K Smart Android LED TV अब इसके specification की बात केत इसमें भी आपको 55 इंच की 4K Ultra HD 60 है जिर्फेर सेट वाली HDR 10 Plus certified display जिसमें आपको 178 डिग्री विइंग अंगर 64-bit quad-core processor, Android 11 operating system, Mali-G31 graphic processor, 2GB RAM 16GB storage, Netflix, YouTube, Hot Store, Amazon Prime जैसे आपको 5000 प्लस multiple supporting app भी मिल जाते हैं उसी साथ मिसमें आपको 30W का Dolby sound output, 3 HDMI port, 2 USB port, Dual Band Wi-Fi और Bluetooth जैसे connective feature के साथ में आप Google Voice Assistant, In-Build Chroma Cash और 2 Year की warranty भी मिल जाता है प्राइस की बात करेता आपको 29,999 रूपीज के साथ में आता है तो बात करते हैं दोस्तों इस smart TV के pros and cons की इस smart TV में दोस्तों सिर्फ pros य-pros देखने की मिलते हैं चाहाई इसके display की बात करे, चाहाई processor की बात करे, चाहाई रहा है में storage की बात करे इसमें आपको जो sound output दिया गया है, जो इसमें आपको सारे connective feature है सब कुछ आपको इस price range की सबसे एकदम top knowledge देखने की मिलता है इसमें ऐसा कोई भी measure कौन देखने को नहीं आता है तो दोस्तों यह थे आज के top 5 best 55 inch 4K smart android LED TV under 30,000 रुपी तो दोस्तों आज के video बस इतने ही आपको मारी वीडियो कैसे लिए कि नीचे comment में जरूर बताना है वीडियो पसंद आए हो वीडियो को like कर देना, share कर देना और चैनल पर हो चैनल को भी subscribe कर लेना तकि दोस्तों वीडियो क्लास तक देखने के लिए